हेलो दोस्तो, चैमातादी, कैसे हो आप सब, आसा करती हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ दोस्तो, तो अभी मैंने एक ब्लोग खतम किया है और दूसरा ब्लोग स्टार्ट कर लिया है, तो अभी मैं चल रही हूँ दोस्तो, दवा लेने, जो की चल रही हूँ, अपना दवा लेने मुझे जाना है, तो वहीं पे आप लोगों कुमे लेकर चलूंगी, और क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है, वो भी मैं बताऊंगी, अभी मैं उपर आई थी, ये दर्वाजी मुझे बंद करने हैं, अपना है, ये वोगों करने हैं, पर चलूंगी, ये बंद करने हैं, दिल थी, ये दिली, ये भी मैं आप लोगों करने हैं, अभी हम लोग होस्पिटल पहुंच चुके हैं और नमबर भी लग चुका है और आदे घंटे बाद या पौने घंटे बार नमबर आएगा हमारा ऐसे तो हम लोगों ने बहुत लेट ही कर दिया था और नमबर लेट में ही आएगा क्योंकि दूसरा सिप्ट लगा हुआ है नम होस्पिटल के अंदर जहां पर बेटिंग रूम होता है ना कि बैए तो दोस्तों अभी हम लोग दवाई ले चुके हैं और अब निकलते हैं घर को लिए हस्बेंजी गाड़ी लेने गये हैं अभी आ रहे हैं है और सामने हमारा देखें इसकी होस्पिटल में ने दवा ले दिया है कि चलिए अब चलते हैं घर पर तो अभी हम रास्ते से देखिए जिस रास्ते से जा रहे हैं वहां पर बहुत ही बड़ा जंगल पड़ता है और देखिए मौसं एकदम से खराब हो चुका है बारिस हो रही है और हम लोग भीग भी चुके हैं बहुत ज़्यादा भीग चुके हैं लेकिन रुक नहीं रहे हैं इसलिए क्योंकि यहां पे जो इस रास्ते से हम लोग जाते हैं यह देखें जंगल पड़ता है और बहुत ही बढ़ा यह जंगल है हमारे यहां का तो डर भी लग रहा था तो दोस्तों यहां पे हम लोग रुक गये हैं क्योंकि बारिश बहुत तेज होने लगी है और यहां पेड की वज़ा से थोड़ा सा पानी कम गिर रहा है तो भीग भी गई हूं मैं बहुत ज्यादा भीग गई हूं ठंड भी लग रही है और अभी घर पे नहीं पहुंच पाएं हैं अभी अभी कतना दूर है अभी 12 किलो मेटर है यहां से और यह हमारे यहां का जंगल है दोस्तों यह देखिए कौन सा जंगल ही है मनका पुरा है टिकरी जंगल है दोस्तों यह देखिए यह टिकरी जंगल है दोस्तों यह देखिए यह टिकरी जंगल है और यहां पे मैं आप लोगों को बंदर धेर सारा दिखा रही हूं देख लीजिए कितने सारे बंदर हैं और मुझे डर भी लग रहा था कि कहीं ये बंदर मेरा मुबाइल जो है छीन ना ले लेकिन मैं हस्बेंट जी से बोली थी कि तोड़ा धीरे धीरे ही गाड़ी चलाना बहुत सारे बंदरों का जूंड जो है निकला हुआ था जंगल से और बहुत ही अच्छा लग रहा था दे दोस्तों और साम के बज रहे हैं पांच अभी हम लोग थोड़े से बाहर जा रहे हैं कुछ काम से तो आप लोगों को भी लेकर चलते हैं और अभी मैंने कुछ काम भी किचनवाला नहीं किया है अभी मुझे थोड़े से बरतन भी धुलने हैं लेकिन वहां से लोट आउंग म्याओं आई हुई है जी पांस म्याओं से जा रहा है मिलने एदेखें जाओं है कर रो हाई कर आदर म्याओं म्याओं मेरे घर आते ही यह ढूणने लगती है चुहों को देखें और चुहा इस बिचारी को एक भी नहीं मिलता है पता नहीं कहां सब गायर हो जाती है यहाँ पे दोस्तों मैं देखिए आचुकी हूँ दुकान पे और यह दुकान जो है हमारे जेट जी का है मतलब हमारे बड़े ससूर जी के लड़की का है तो देखें आप लोग भी देख लीजिए और यहाँ पे मैं आई थी कुसागर के लिए कपड़े लेने क्योंकि उसका मुंडन है कल और हम लोगों को वहाँ पे जाना है तो कपड़े लेकर जाना है तो अभी मैं मुझे यह पैंट जो है बड़ा दिख रहा था बहुत ज़्यादा मैंने नहीं देखा था बस दो चार कपड़े देखकर पसंद कर लिया था तो यह वाला कुर्ता पैजामा मैंने लिया था और बहुत सारी कुर्तियां भी सुन्दर सुन्दर टंगी हुई थी देख लीजिए अभी बहुत ही जल्दी यह जो है दुकान खुला हुआ है तो चलिए अब आप लोगों को नेक्ट वीडियो में देखने को मिलेगा में कहां जाएंगी तो चलिए बाबार